Hello friends, welcome to treats 26। आज मैं बनाने जा रही हूँ Ghughni और ये इजी सी रेसिपी आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो मैंने यहाँ पे मटर को रात भर भिगो करके रखा था और ये अच्छी तरह से फूल चुका है। तो मैं यहाँ पे हरा मटर और पीला मटर का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपको हरा मटर नहीं मिलता है तो आप सिर्फ पीले मटर के साथ Ghughni बना सकते हैं। मटर को मैंने कुकर में डाल दिया है, उसके बाद डाला है इसमें पानी। तो पानी थोड़ा सा ज़्यादा कुकर में रखना है क्योंकि मटर को पकने में टाइम लगता है और सात से आठ सीटी हम लोग लगाने वाले हैं। उससे पहले मैं डाल रही हूँ इसमें एक चम्मच हल्दी और नमक। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। और नमक डालने के बाद मीडियम फ्लेम पर इसे सात से आठ सीटी लगा देना है। तो मैं जो मटर इस्तेमाल कर रही हूँ दोस्तों, उसमें सात से आठ सीटी में ये अच्छी तरह से पक जाता है। आप लोग जिस भी क्वालिटी का मटर इस्तेमाल करते हैं उतनी सीटी आप लोग लगा लीजिएगा। तो यहाँ पर मैं कुकर का ढक्कन बंद कर दे रही हूँ और इसे गैस पे चढ़ा दे रही हूँ। और गैस पे चढ़ाने के बाद मैंने इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए छोड़ दिया था। और यहाँ देखिए अभी भी ये काफ़ी गर्म है और जैसा मैंने मटरों को पकाना चाहा था बिल्कुल वैसे ही पका है और बहुत अच्छी तरह से पका है। ये देखिए, अब मैंने कढ़ाई में तेल डाल दिया है और यहाँ पर मैं सरसों का तेल इस्तेमाल कर रही हूँ। सरसों के तेल में Ghughni काफ़ी अच्छी बनती है। और सरसों के तेल में जब धुआँ छोड़ने लगे और इसका रंग थोड़ा सा चेंज हो जाए तब मैं डालूँगी इसमें प्याज। तो यहाँ पर मैंने दो प्याज का इस्तेमाल किया है और प्याज को हम लोग हल्का सा गोल्डन ब्राउन कर लेंगे, थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेंगे। तो Ghughni हमारे झारखंड में दोस्तों काफ़ी फेमस रेसिपी है और ज़्यादातर ये स्टेशन के पास मिलती है और काफ़ी टेस्टी लगती है। लोग इसे अलग-अलग तरह से बनाते हैं। यहाँ पर मैंने डाला है एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे अच्छे से मिला लेते हैं ताकि इसका कच्चापन चला जाए। और कुछ बेसिक से मसाले जैसे जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और दो चम्मच के करीब मैं यहाँ डाल रही हूँ छोला मसाला। अगर आप लोगों को किचन किंग मसाला या मिक्स मसाला डालने का मन है तो वो भी डाल सकते हैं। ये ऐसी रेसिपी है कि सारे मसालों के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। तो मैं बात करी थी दोस्तों झारखंड के स्ट्रीट फूड की। तो जैसा मैंने बताया कि ये बहुत ही फेमस है और खाने में काफ़ी टेस्टी लगती है। लोग इसे अलग-अलग तरह से बनाते हैं। तो मैंने यहाँ पे आज अलग सा तरीका अपनाया है। पहले मैंने इस कुकर में पकाया और उसके बाद यहाँ पर मैं कढ़ाई में पका रही हूँ। कभी-कभी जब मेरे पास टाइम नहीं रहता तो इसे डायरेक्ट मैं कुकर में पका देती हूँ। वैसे भी वो अच्छी लगती है, लेकिन कढ़ाई में पकाने के बाद ये ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ का टमाटर डाल दिया है और टमाटर को हम लोग थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेंगे।
गांव देहात में भी ये रेसिपी काफ़ी फेमस है दोस्तों और अच्छी तो लगती ही है, काफ़ी पौष्टिक भी होती है, तो इसे लोग खाना काफ़ी पसंद करते हैं। तो यहाँ मसाला भुन चुका है, तेल अलग होने लगा है और मटर को जो हमने कुकर में पकाया था उसको मैंने कढ़ाई में डाल दिया है। बस अब इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर हम लोग पाँच मिनट के लिए और पका लेंगे। उसके बाद ये बिल्कुल तैयार हो जाएगी। और जब आप इसे खाएं दोस्तों, हल्का सा प्याज, मतलब थोड़ा सा प्याज आप लोग काट लीजिए और ऊपर से थोड़ा सा एक चम्मच नींबू का रस निचोड़ लीजिए। खाने में इतनी टेस्टी लगेगी कि मैं क्या बताऊं। तो ये आसान सी रेसिपी दोस्तों आप लोगों को कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। और अगर अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करिएगा इस रेसिपी को। और चैनल पे नए हैं तो हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मैं मिलती हूँ आप लोगों से एक नई रेसिपी के साथ।